कि आज मुख्य मंत्री जी नए मद्यप्रदेश केवनेट की बैठर आज बल्लब भवन में मानी मुख्य मंत्री शिवराज सिंगी चौहान जी की अद्धिक्ष्टा में संपन्न हुई जिसमें अनेक महत्तपूर्ण डेड़ने लिए गए आज मुख्य मंत्री जी ने प्राणम में ही इसपष्ट किया करोना की वज़े से वर्चुल केवनेट प्राणम हुई थी आज के बाद वर्चुल नहीं होगी जो भी केवनेट होगी वह एक्चुल ही होगी अंकारिस्वर में आचारिशंकर की 108 फुडूची बाहु दात पत्मा संग्राले अद्वेत अंतर राष्टी वेदान्त सिद्धान्त की अज़ने रुमान की सिद्धान्तिक सुक्रती आज 2141.85 क्रोण की सद्धान्तिक सुक्रती पदान की है ये खण्णों में और क्रम से प्रारंब होगा अनि मुक्कमंत्री जी ने इसकी दिविता और भबिता के वारे में भी प्रकास डाला है आज जो हमारे पुलिस की कर्जवान ड्यूटी पर रहते हैं अस्वस्त होते हैं वो उनके परबार के जो हमारे प्रात्मिक स्वास्त के इंदर हैं उनके लिए भुपाल में अब एक आधरिक सुब्धा और सर्वस्ब्धा से युग्द्ध पुलिस चिकिस साले बनाये जान का मद्यप्रदेश की केमरेट ने पचास बैड का अस्पताल भुपाल के जो कुरिश के लिए उसको भी सेवदान्तिक सेवद्धी आज प्रदान की गई है जैसा आप सब लोगों को विदित है कि निवेश के लिए लगातार मद्यप्रदेश में लोग आ रहे हैं और हमारे पास अब जगे कम पड़ रही है इसके लिए स्वभाविक रूप से आवश्यक्ता है कि हम नए छेत्रों को विद्धित करें अब प्रदेश में दो नवीन उद्धिविक पार्क बोपाल के बगरोद गोकला कुंडी और सीहौर के बढ़िया खेडी यह 69.89 करोड की लागत की वित्ती विवस्ता आज कैबिनेट के द्वारा की है इसमें अलग-अलग खंडों में अलग-अलग विश्यों पर अलग-अलग अंस के साथ में मद्धिप्रदेश की कैबिनेट के द्वारा इसमें सहमती दी है इसकी स्थापना के लिए लगवग और दिविक शित्रों के विकास के लिए ये सहमती दी है इसमें 1650 करोज रुपे के निवेश की संभावना है और लगवग 2000 लोगों को 1950 लोगों को इन शित्रों में रोजगार उपलब्द हो सकेगा आज एक महत्तपूर इंग्रेणे में मंद्यप्रदेश खनिज अवैद परिवन एवं भंडारन नियम 2022 को भी केबिनेट के द्वारा मन्जूरी दी गई है इसमें माइनिंग के अवैद परिवहन पर सक्ती बढ़ाई गई है कानूनों को सक्त किया गया है जिससे के हमारे यहां पर जो सिकायत आती है चोरी की रॉयल्टी चोरी की उसमें भी उनकी टेप्टर टोली अगर पकड़ी जाती है तो रॉयल्टों की पंद्रा गुना रासी परियावन च्छति पूर्ति के दंड के रूप में और कुल रॉयल्टी का तीस गुना दंड लेने का भी प्रावदान है अगर ये प्रश्वन नहीं करता है तो दंड को दो गुना करेंगे वहान मस्यों को रिराजसात होगी इसमें भान रसीनी जो खनेज रॉयल्टी जमा करेगा वो उसकी को भी विवाजित किया गया है जो कि पूरु के प्रावदाओं से लगबद दो गुनाएं सबसे कम टेक्टर टोली पर रखा गया है लेकिन उसके बाद के वहानों पर छे दुपईया वहान टू एक्सेल पर पचास हजार रुपया चतिपूर्ती का डंपर पर एक लाख रुपया दस्पईया वहान पर दो लाख रुपया दस्पईया वहान थ्री एक्सेल पर दो लाख और दुस्पईया वहान से अधिक पर चार लाख रुपया ये दुग्णा कर भी है जुर्माने की रासी इसमें एक चीज़ और है कि अभी तक अभी तक रिड़ पुष्टका के माध्यम से सुपुर्दगी दी जाती थी अब रासी जमा करेंगे अगर तो सुपुर्दगी जी जाएगी सबसे कम टेक्टर टोली पे पचास जार रुपर में रखी है जबकि टू एकसल छे पईया वाहन पर एक लाक पचास जार डंपर हाइडोलिक छे पईया वाहन पर दो लाक थ्री एकसल दस पईया वाहन पर तीन लाक चार शे एकसल दस पईया वाहन पर चार लाक जेसे भी दो लाक पोकलेंड चार लाक इस तरह से इसको भी विवाजित किय गया है और अन्य उपकरण या और मिलते हैं अजार मिलते हैं तो उन में बाजार मूली का दस प्रस्ट इस तरह से रखा गया अपील का लेक्टर के हां या कलेक्टर की अपील कमिशनर के हां भी करने का इस तरह से अवैद माइनिंग रोकने के लिए आज बहुत कठोर रिड़ मंद्य प्रदेश की के द्वारा लिए गए लोग सेवा प्रबंदन विभाग में जो हमारे संचालित लोग सेवा केंद्र थे तो प्रारम में जब लॉकडाउन हुआ था प्रदेश के अंदर एक अप्रेल से एक तीस मई वाले में उस समय ये हमारे केंद्र बंद रहे थे तो इनको वीजी एफ की जो पात्रता थी इनकी उसको सुन किया गया है तीन माह की अवदी की इसमें समय सीमा में भी ब्रद्द की गई है और इसके लिए इसको सुन कर दिया गया है रासी को सहरी समर्पित परिवहन कोस को निरंतर रखते हुए आज मद्द्य प्रदेश की केमिनेट के यादा यूडी टी एफ मद को असी करोड रुपए जो तालका में दिया गया उसके अनुसार सेमती प्रदान की है एक अन्य योजना जो काफी महत्यों की है अटल नवीनी के अन् है जिसमें हमारे कई चीजें नगरी निकायों में आती थी अभी तक इने कुछ चन्निस सहर और नगर पालका ली गई थी अब पूरे मद्द्य प्रदेश की नगर पालकाओं को लेने का मद्द्य प्रदेश की केमिनेट ने ताइक किया इसमें खासकर जलपरदाय सीवरेज फीकल फ्लज प्रबंदन जलसन रचनाओं का नभी निकर्ण हरीच छेद्र पार्क विकास ऐसी अनेक योजनाएं हैं जिनको लेने का आज केमिनेट ने पूरे प्रदेश के जो हमारी अम्रत टू योजना आई है उसको अब सभी नगरपाल का उसमें लागू करने का चेकिया ह इस पकार कुल योजना की रासी 11,680 करों रुपया है क्योंकि अम्रत गटकों के द्वारा और राजिस रासन के द्वारा रासी अपनी इनको भी प्रदान की जाएगी एक दूसरी लोग निर्माण द्वाग का राष्टी राजमार 92 भिंडे टावा जो है इसमें किंद्री सडक अदुस अन्रचना निदी के अंतरगत राजिस आसन की रासी के साथ में महाराली लेशिवाई पतिमा तक स्वर्ण नाले के ऊपर फोर्लेन एलीवेंटेड कोरीडोर फ्लाइ ओवर के निर्मान की स्विक्रती आज दी गई है जो कि हमारे बालियर के विकास की दस्टी से बहुत महत्तपूर नेड़ने आज मंद्यप्रदेश की केमरेट ने किया है और इसके लिए अलग अलग रासी मंजूर की गई है इसकी अनुमानित लागल चार सो चालीस करोड बानुए लाक रुप्या है इसके लिए अन्य प्रावधान भी किये गए हैं और ये फ्लाई ओवर है पूरे शेर के अंदर बीच में से सुरण रेखा नाले पैसे महारानी लक्षी माई समाधी के इस्टेचू तक आएगा नर्मदा बेशन प्रजेक्ट कंपनी लिम्टेट द्वारा मंद्यपदेश सरकार की एक्विटी शेर जानी करने के संबंद में अरूसमरतन का मामला था इसको भी आज मंद्यप्रजेश की के द्वारा किया गया है जैसा उनके सुध्री करन के लिए डियार आईपी योजना में हमने प्रतम चरण में बहुत अच्छा काम किया था दोती चरण के लिए भी 551 करोर जो पुराने माद हैं उनके मरमत के लिए भी आज के द्वारा 551 करोर की मज्यूरी दी है तीन विस्विद्याले प्रेश्टीच व इद्या पीट विस्विद्याले इंदोर की इस्थापना प्रस्तावित अध्यादेश के माद्यम से संसोदन अध्यादेश 2022 के आज अन्दमोलित किया है एक अनूठी योजना है जो मद्यपरदेश चला रहा है जो परिसंपत्नियों के निवरतन का मामला है और आप सब को भी विदित होगा कि इसमें मद्यपरदेश ने पहल की तो हमें काफी केद्र सरकार के द्वारा सरहाना मिली यहां तक कि हमें बड़ी रासी केद्र सरकार के द्वारा इसमें लगबग पांसो करोड रुपया जीरो ब्याजपर के द्वारा हमारी स्योजना के लिए लगबग पुरुषकार सरूरू भी कह सकते हैं हिंदुस्तान का एक मात मद्र प्रदेश ऐसा राज है जिसने इस तरह की परिसंपत्तियों का निब्रतन किया है ये आज जो आए हैं विसे उनमें भोपाल की सेंटर प्लेस बेरागर परिसंपत्ति निब्रतन का है इसमें एक तालीस रूपे में सो परस्त राशी जमा करने के बाद में देने का के इसका अभी आज डिफर किया है बुपाल की सेंटर प्रेस चुकि ये मामला न्यायले में विचारा दीन था इसकी बुली जो मैंने अंक बताए हैं इसमें आ गई थी पर डिफर हुआ है जबकी जबलपूर इस रासी जमा करके देने का तtrог किया है पहला दूसरा दिया है इसी तरह से सतना का सतना बस दिपो थी उसको 62 करोड 62लाग में देने का सौपर सतना जमा करके तय किया है उज्जेन का जो असोका मन्डी मार्ग आगर रोड है उस पर बिनोध मिल परसंपती में आठ और नो का एकल भूम पारिसल को उन्नीस करोड़ों चालीस लाग शालीस हजार में सो परसंट रासी जमा करने के बाद देने का तैकिया है इसी तरह से सहकारता विवाग की सहकारी सोया वीन परसंट कर संग्यूंत नागजिरी जला उज्जेन इस्टित परिसंपती को दस करोड़ों चौरानवे लाग असी हजार में सो प्रस्चत रासी तिलहन संकीज भूमी को देने का तैकिया है इन दौर में भूखन पार वन छेत्रफल दो हजार वर्ग मीटर इसे नौ करोड़ चौबीस लाग अठारा हजार में देने का सो प्रसंट रासी के बाद में तैकिया है वहीं उज्जेन के सहकारता विभाग के प्रसंसकर्ण नागजिरी आ गया ये दोनों आ गए टाविज़ों एक अन्य अदोस अंज्जेन विकार से जोड़े विभागों के लिए सीधी भरती के लिए आज जो दो बिसे आये थे एक सीधी भरती के सायक इंत्रिका और उप्यंत्रिका जिसमें उप्यंत्रियों के लिए पीईवी के माद्यम से भरने का की सेधान्पिक सेमती दी पर चुकी सायक इंत्रियों और उसके लिए गैट का विस्ट आया था जबकि मुख्पंत्री जी की इच्छा है कि हमारे प्रदेश के नौजवानों को जाला से जाला रोजगार मेले तो उन्हों ने पुरह इसकी समीचा करने के लिए सियेस महुधय को अधिकत किया है हाई मुक्क मुंत्री जी ने दो बात और बोली बारत तारिक को फसल बीमा योजना का कारिक्तम संपूर्ण प्रदेश के अंदर मनाया जाएगा मैं यह के ना भी प्रासांगिक समझता हूँ कि हमारी सरकार एक मात रहसी सरकार है वो सरकार थी जिसने चार हेजार पांच हेजार कुल करोड रुपया किसानों के बीमा और कर्जा माफी के नाम पर कुछ भी नहीं किया और प्रदेश के अंदर जबकि हमने अखेले बीमा में दर्सąजार करोड से उपर की रासी किसानों को देने के लिए पहला और दूसरा मिला Looks लेते हैं तो काम आप देखते होंगे हर हफ़ते मानी मुक्भ मंत्री जी कभी जी जी ना किसी योजना में और और किसीमद में कभी गरीब को कभी किसान को रासी हज़ारों करोरों के रूप में हम डाल रहे हैं वह कारिकरम बारा तारीक को फसल भीमा योजना का होगा कल आपने देखा होगा मानि मुक्क मंतरी जहत में गई थे गाउं का गौरब दिवस मनाने के लिए आज उन्होंने सभी मंतरीयों से कहा भी है कि सभी लोग अपने अपने गाउं में गौरब दिवस के रूप में मनाने के लिए प्रयास करें उन्होंने उधारन दिया जैसे इंदोर ने मा अहल्या भाई के जनम दिन को मनाने का तैकिया है बोपाल में जब बिलिनी करन की तारीक थी उसमें बोपाल का बनाने का तैकिया है और विस्तार से उन्होंने इसको सभी के सामने रखा भी किस तरह से जब पुराने पुराने लोग जो गाउं के थे हुने बोलाया और उनमें कितना उत्साह का बातरवन था कई लोगों ने आंगनवारी गोद ले ली कई लोगों ने गाओं के बच्चों को पढ़ाने की जिम्मेदारी ली तो जब लोगों को उस दिन वहां बुलाया जाएगा गोरव के रूप में तो लोगों के अंदर एक वोज और उत्सा और हम स्वाइवान भी आता है और इसलिए इस तरह के कारेक्रमों को करने के लिए आज होने सबी से कहाएं कि अगली बैठक के पहले अपनी अपनी राय गाओं की तारिक दे करके इस बारे में रखें कुछ रहा है झाल